नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से जारी विज्ञप्ति को लेकर। इसके अलावा अगर बात की जाए एक और बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर योगी सरकार कहें या फिर मुख्यमंत्री कहें या फिर प्रदेश की बीजेपी की सरकार को यहाँ से एक बड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि संबंधित है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। इसके अलावा और भी कई जानकारियां आप सभी को दी जाएंगी, लेकिन उससे पहले आप कर दें वीडियो को लाइक, साथ में शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से लगातार जो भी संबंधित अपडेट होती हैं आप सभी को दी जाती हैं। वीडियो को लाइक करके साथ ही शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लगातार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर छात्रों की तरफ से इको गार्डन में 20 से 25 दिनों से धरना प्रदर्शन जारी है, लेकिन सरकार की तरफ से अभी तक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर कोई भी कार्यक्रम जारी नहीं हुआ। ऐसे में कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से सत्रह हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती का ऐलान कर दिया तो छात्रों का जो आक्रोश है वो और ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पे कहीं ना कहीं सरकार के सामने लगातार विधानसभा का घेराव किया जा रहा था, योगी सरकार की किरकिरी हो रही थी, क्योंकि विधानसभा का घेराव होना कहीं ना कहीं यहाँ पे अपने आप में एक बहुत बड़ी बात देखने के लिए मिलती है और अभ्यर्थी लगातार तीन तीन चार चार घंटे घेराव कर रहे थे। लेकिन इस बार कुछ नया होने वाला है जिससे कहीं ना कहीं पूरी सरकार हिल सकती है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सर ने सोचा भी नहीं होगा कि उनके खिलाफ इस प्रकार की चीज़ें देखने के लिए मिल सकती हैं अगर वो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के मुद्दे को लेकर जल्द संज्ञान में नहीं लेते हैं, क्योंकि बहुत जल्द उत्तर प्रदेश के अंदर होने वाले चुनाव और सभी का कहीं ना कहीं ध्यान सरकारों की ओर आकर्षित करने का है। सभी सरकार चाहते हैं कि अपनी ओर आकर्षित किया जाए। उसी समय पर युवाओं की तरफ से यहाँ पे कहीं ना कहीं अपनी जो आवाज़ है बुलंद की जा रही है और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर योगी सरकार या फिर अगर बात करें पूरे प्रदेश के अंदर एक बड़ा झटका करने वाले छात्रों की तरफ से। पहले मैं आपको एक छोटा सा हिंट देने वाला हूं, ये तो सिर्फ ट्रेलर होगा, पिक्चर आप सभी को कल देखने के लिए मिल सकती है जो कि काफ़ी बड़ी आप सभी को हो सकती है। पहले आप सभी ये छोटा सा वीडियो देखें नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर कल भी इस प्रकार के दृश्य आप सभी के धरना प्रदर्शन के अंदर देखने के लिए मिल सकते हैं।
योगी जी भर्ती दो। योगी जी भर्ती दो। योगी जी भर्ती दो। शिक्षा मंत्री होश में आओ। शिक्षा मंत्री होश में आओ। शिक्षा मंत्री होश में।
तो जैसा कि दोस्तों आप सभी ने वीडियो के माध्यम से देखा, छात्रों की ओर से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किए जाने को लेकर कल की तारीख में ताली और थाली बजाकर विरोध प्रदर्शन देखने के लिए मिलेगा धरना प्रदर्शन के अंदर, और ये आवाज़ काफ़ी दूर तक पहुंचेगी, चाहे अगर बात की जाए मुख्यमंत्री तक या फिर अगर बात की जाए प्रधानमंत्री तक। कल की तारीख में छात्रों की तरफ से जो धरना प्रदर्शन करने जा रहे हैं लखनऊ के अंदर, वहाँ पर कहीं ना कहीं इस प्रकार का प्रोग्राम आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि अभ्यर्थी कहीं ना कहीं बेरोजगारी से काफ़ी ज़्यादा तंग आ चुके हैं। सरकार की तरफ से कोरोना से बचने के लिए शंख बजवा दिए गए, थाली और ताली बजवा दी गई, दीपक जलवा दिए गए, लाइटें बंद करवा दी, लेकिन बावजूद इसके कोरोना खत्म नहीं हुआ। सेम अगर बात की जाए बेरोजगारी को लेकर, जो कि सालों साल बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, ना तो सरकार की तरफ से इसको लेकर कोई यहाँ से टोने टोटके किए जाते हैं जिस प्रकार ताली और थाली जैसे संबंधित। अब ऐसे में कहीं ना कहीं सरकार को जगाने के लिए छात्रों की तरफ से कल की तारीख में ताली और थाली बजाकर विरोध प्रदर्शन देखने के लिए मिलेगा। अब इसका कितना प्रभाव पड़ेगा ये तो आप सभी को कुछ ही घंटों के बाद क्लियर हो जाएगा, लेकिन एक बात पूरे तरीके से तय है कि राजधानी के अंदर कल की तारीख में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो मुद्दा है वो कहीं ना कहीं ताली और थाली की आवाज़ के साथ गूंजने वाला है। अब यहाँ से कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री और साथ ही अगर बात की जाए योगी सरकार को इस मुद्दे को संज्ञान में जल्द से जल्द लेने की आवश्यकता है, अदरवाइज आगामी समय के अंदर चुनाव में एक बड़ा झटका भी लग सकता है, क्योंकि छात्र कहीं ना कहीं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर ही इस बार चुनाव लड़ने वाले हैं। और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के अंदर वोटों की संख्या की बात की जाए तो 20 से 22 लाख ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के अंदर प्रतिभाग करेंगे। बाकी जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर कर दें। अगर आप लोग धरना प्रदर्शन में नहीं भी जा पाएँ तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करके अपना काम अवश्य करें, जिससे कि एक बड़ी संख्या में अभ्यर्थी वहाँ मौजूद हों। वीडियो को लाइक करें, साथ ही शेयर कर दें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर अपनी आवाज़ बुलंद करें और कल की तारीख में योगी सरकार को झुकाने का प्रयास कर सकते हैं, जो कि बहुत ही बड़ी चीज़ होगी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है चयन बोर्ड की तरफ से जारी नई विज्ञप्ति को लेकर। चयन बोर्ड की ओर से आज की तारीख में संडे वाले दिन एक नई विज्ञप्ति जारी की जाती है, जिसको आप सभी अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अगर बात की जाए दो एक दो हज़ार बाईस को नई विज्ञप्ति जारी होती है। विज्ञापन संख्या जीरो तीन दो हज़ार तेरह को लेकर संस्था प्रधान के विज्ञापित पदों के सापेक्ष ऑफलाइन आवेदन को टंकित कराते हुए इसे अभ्यर्थियों से अवलोकनार्थ चयन बोर्ड की विज्ञप्ति संख्या यही लिखी हुई है। इसके अनुसार अगर देखा जाए तो एक एक दो हज़ार बाईस के द्वारा वेबसाइट पर प्रदर्शित किया गया, जिससे अभ्यर्थी यह देख लें कि जो सूचना प्रकाशित है वह उनके द्वारा भरे आवेदन के अनुरूप है या नहीं है। अगर कोई त्रुटि है तो उसके साक्ष्य सहित आप सभी इसके लिए आवेदन भी कर सकते हैं, जिसको लेकर पोर्टल खोला गया है। आठ एक दो हज़ार बाईस तक शुद्ध कर सकते हैं। जो भी संबंधित अभ्यर्थी हैं 2013 के, सिर्फ उनको ही आवेदन करने का मौका मिलेगा और कोई इसके अंदर आवेदन नहीं करेंगे। अगर कोई त्रुटि है तो इसके लिए आप सभी आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्रधानाचार्य भर्ती को लेकर बात की जा रही है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उनहत्तर हज़ार को लेकर। उनहत्तर हज़ार की नई चयन सूची के बारे में एक आधिकारिक जानकारी देखने के लिए मिल रही है। पहले मैं आप सभी को बता दूं कि 6000 पदों को लेकर यहां से मांग देखने के लिए मिली थी। पहले जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट थी उसके आधार पर 5844 को लेकर कई बार छात्रों ने धरना प्रदर्शन किए थे, सरकार के सामने ज्ञापन दिए गए थे। ऐसे में सरकार ने इस मुद्दे को कहीं ना कहीं स्वीकार कर लिया कि भाई हमसे 6000 पदों का घोटाला हुआ है। सरकार ने 6000 पद दिए जाने का ऐलान भी कर दिया। लेकिन जब से 6000 पदों का ऐलान हुआ है, आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के माध्यम से उनका दावा है कि जब तक उनको 18000 नई सीटें नहीं मिल जाती वो यहाँ पर धरना प्रदर्शन करते रहेंगे। इसी के क्रम में अधिकारियों के माध्यम से नई चयन सूची तो बनाई जा रही है, लेकिन नई चयन सूची जारी हो जाने के बाद क्या ये विवाद खत्म हो जाएगा, इसको लेकर कोई भी अभी गारंटी देखने के लिए नहीं मिली है। मैं आप सभी को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, अगर बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा न्यूज़ एटीन के, अगर बात की जाए संवाददाता के माध्यम से एक ट्वीट करके जानकारी दी जा रही है कि आंदोलन अनवरत जारी रहेगा। ओबीसी कोटे के जब तक अठारह हज़ार सीटें अथवा याची लाभ नहीं मिल जाता है, छह हज़ार सीटें कतई स्वीकार नहीं होंगी, ऐसा कहना है अभ्यर्थियों का। यहाँ पे जानकारी ये भी देखने के लिए मिली है कि कल चौथी सूची यहाँ से जारी कर दी जाएगी। एनआईसी और विभाग के अधिकारियों में मंथन जारी है। सूची लगभग बनके तैयार हो चुकी है। चार से पाँच को आपकी काउंसलिंग होगी और छः तारीख को यहाँ से नियुक्ति पत्र मिल जाएंगे। आसान भाषा में कहा जाए तो कल आप सभी की यहाँ से सूची जारी हो जाएगी और उसके बाद में आगे की कार्रवाई शुरू होगी, जो कि लगभग 6000 से ज़्यादा पदों पर हो सकती है। हालांकि पदों की संख्या कितनी होगी अभी आधिकारिक तौर पर नहीं बताया गया, लेकिन अगर ये 6000 पदों पर सूची जारी होती है तो क्या जो ओबीसी के बचे हुए अभ्यर्थी हैं वो यहाँ से अपना धरना प्रदर्शन खत्म करेंगे, ऐसा उनकी तरफ से लगता नहीं है। क्योंकि आज सुबह भी मैंने अपने वीडियो के माध्यम से आप सभी को दिखाया था, यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल रहा होगा। उनका कहना है कि ओबीसी एससी को 27 परसेंट साथ में 21 परसेंट जो आरक्षण है वो दिया जाए और इसके आधार पे जितनी भी सीटें बनती हैं उन सभी सीटों को जोड़े जाने की मांग की जा रही है। जब तक अठारह हज़ार सीटों को लेकर फैसला नहीं होगा तब तक ये अभ्यर्थी यहाँ से धरना प्रदर्शन समाप्त नहीं करेंगे। काफ़ी लंबे समय से धरना प्रदर्शन शुरू हो चुका है और सरकार पूरे तरीके से बैकफुट पर है, क्योंकि अब सरकार स्वीकार भी कर चुकी है और कहीं ना कहीं सीटें देने को लेकर तैयार भी हुई है, लेकिन पूरी सीटें नहीं दे रही है। इसी को लेकर धरना प्रदर्शन है। अब क्या होगा क्या नहीं, इसके लिए इंतजार करें। चयन सूची कल की तारीख में आपकी जारी हो जाएगी। जो भी अपडेट होगी इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा लें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.